जहें हम आपको root और stem के बारे में समझा दिये थे, यानि जड़ और तना में समझा दिये थे, अब पत्ती समझा देते हैं, देखें पत्ती जो हता है न लीफ, ये पेर पौधो का lateral development वाला भाग होता है, बाहरी भाग होता है पत्ती, पत्ती के बारे में हम समझते हैं, देखे सब्सक्राइब देर पत्ती थे, इस भाग को हम लोगर कtown वरिंत या पेसियोल का ज़ये है, इसे हम लोगर काते है इसी पेसियोल का का मैं क्या होता है ये पत्ती को उठाकर रखता है, तो जिदा धूप आ रहrau रहे है उदर उठाकर रखता है तो हम T लेक देते हैं, हằआ क आगे समझाएंगे और यहां से पत्ति स्टार्ट हो जाती है यह हो गई पत्ति आपकी इसमें चोटी सीरा से कुछ और भी सिराइन निकली होती है वwasser कर देता है तो द्यान दीचे झाते हैं हम उसको black कर देते हैं ताकि जादे दीखेगा, इसे हम लोग कहते हैं, mad sira या mid reap, यह पूरे बीचो बीच में जाता है, mad sira, और यह जो उपर green color का है, यह green वाला जो portion है, यह क्या चीज़े बई, sira है, और इसी में जो blue color से जो दिख रहा है, यह चोटी सिरा है, तो यह हो गई भई अपकी पतिया, पति का जो सबसे अगला भाग होता है, इसको हम लोग कहते हैं, apex, यह एकदम नोकीला भाग होता है, इसे हम क्या कहते हैं, apex, तो यह हम A लिख देते हैं, यह हो गया, ைज़ एपिक्स और यहां से निकला है से क्या किते हैं पेशियोल या व्रिंत कहते हैं पत्ती का जो सबसे साइड का एरिया हो तब एकदम किनार्य वाला भाग उसे हमलोग कहते हैं मार्व hå inici तो यह रंग का धबा पाई जुता यह हरा हरा धेडवा पाई जाता है अलग एंग इसमें लाल दिखा रहे हां तो यह धबये पाई इन धब्बों को हम लोग क्लोरो प्रास्ट कहते हैं यह यह हो मेरा प्रकास अन्य यह का स nichts यानि फोटो निफिस में ंत्यो प्रत ने होजन बनाने देखिए ध्यान से यहां पर यह तो गया वरिंत यहां से निकलेगे यह से पत्ती मा लिए यह यहां पर अब इस पत्ती पे छोटे-छोटे छेद पाए जाते हैं अब दोनों में अंतर समझें यह जो छोटा-छोटा धब्बा है उसे हम कहते हैं सोख के लाया है उस एक्स्ट्रा पानी को वह उपर उड़ा देता है अगर जादे हो जागा तो उपर उड़ा देगा तो इसका पहला काम एक्स्ट्रा पानी को उपर उड़ा देता है इस क्लिया को हम वास्प उत्सर्जन कहते हैं वास्प उत्सर्जन जहां पर जंगल बाता है और बरसा अच्छी नहीं होती है तो वासपूर सर्जन में जंगल कैसे महत्रपूर भूमी का निवाते हैं यह समझ में अगया अब इस जो इस टोमेटा है रंद्र है इसका जो में काम है वो समझे फोटो सेंथेसिस के दौरान CO2 को अंदर लेना और ऑक्सीजन को बाहर छोड़ना यानि गैसों का जो एक्सचेंज होता है वो इसी छेद के माध्यम से होता है जिसे हम रंद्र या इस्टोमेटा के नाम से जानते है प्रकास संसलेशन यानि फोटो सेंथेसिस अलग चेप्टर है वहां हम प्रूए प्रोसे के कारण ही पत्तियों कारण हरा होता है अब हम पत्तियों के प्रकार समझ जाते हैं पत्ति कितने प्रकार की होती है ध्यान से समझिए पत्ति का जो बाहरी भाग होता है उसके आधार पर हम पत्ति को दो भाग में बाट सकते हैं एक पत्ति होती है जिसे हम कहते है सरल पत्ति दूसरी होती है संयूक्त पत्ति, संयूक्त पत्ति, इस संयूक्त पत्ति और सरल पत्ति, इसको compound या complex leaf कहते हैं, इसको simple leaves कहते हैं, इसे simple कह दिजएगा, और उसे क्या कहेंगे, compound या complex कही है, ये दो टाइप की leaves होगे, इसमें क्या होता है, वैसा leaf, यानि वैसी पत्ति, जिसक इसका मार्जीन एसे कटा-पीटा रहें, बाहरी भाग ऐसे कटा रहें, तो इसे हमनों क्या कहते हैं, सन्युक्त पत्ती जैसे गुलाब की पत्ती, नीम की पत्ती इस तएक की होती है, वही में देखेंगे पीपल, केला, आम, इस तकी पत्तियों का बाहरी एरिया जो होता है, वह एकदम क्लियर होता है कटा पीटा नहीं रहता है तो बाहरी मार्जीन की आधार पर आप पत्तियों को कितनी भाग में बाट दिया दो भाग में आप इमेज में देखके फर्क पता कीजिए अगर आप इमेज देखेंगे तो यह पत्ति का जो साइड का एरिया है यह थोड़ा थोड़ा अंदर की और इसे कटा कटा है तो यह कटा होने के वज़े से इसे हम क्या कहेंगे compound या complex leaf वहीं आप इन पतियों को देखेंगे तो इसका बाहरी बाग एकदम clear है तो इसे कौन सा leaf कहेंगे simple leaves ये तो पतियों का विभाजन हो गया side की आधार पर अब पतियों के अंदर जो सिराएं होती है सिरा मतलब समझते हैं आपको बतायता है भेन इन सिराओं के आधार पर भी पतियों को हम दो भाग में बाटते हैं किते भाग में बाटेंगे हैं दो भाग में कौन कौन सा भाग तो देखिए सिरा के आधार पर पति दो भाग में बाटेगी एक होती एकांतर पति वैसी पति जिसका जो सिरा होता है यानि जो देखिए, एंसाइड की बात नहीं कर रहे हैं, सीरा, यानि बीच वाले सीरा, यह एकदम ऐसे लाइन से होता है, तेहा मेडा नहीं होता है, पैरलर होता है, उसे हम क्या कहते हैं, एकांतर कहते हैं, जैसे आप केला का पत्ती देखे हों, अब पत्ती होती है, जाली का खलल के तो क्या जाली के समान तो जाली कावत एकांतर देखने है यह जो पथी यह यह तेज़जिए यह ने कांतर पत्ति क्वेवश्टें पत्तिंतर, कि इसजिवरां खरां़ पत्ति होती हैं तो ढंद शी lançती है से जाली कावत, जैसे यह देखिए, आम वगर का देखेंगे तो अंदर से एक ठोट यह रहता ही है, उससे छोटे-छोटे भी निकले रहता है, यह सब यह सब, तो जाली के समान भिखरा रहे हैं तो इससे क्या कहते हैं, जाली कावत, आप यह दोनों में हमको फाइदा क्या होग जैसे आप गेहुँद देखेंगेगे तो एक ही गेहु निकलेगा उसको आप दो भाग में तोड़ सकते हैं hyp do धान देखिए धान को खोलेंगे तो एक हीमी ठाल निकलेगा दो खानगे तो टूट जाएगा आप मक्का देखिए मक्का को हटाएंगे तो उसमें जो बिया होता है वो यह कहीं रहता है मतलब लाइन से बिया के समूर रहते हैं मक्का में लेकिन एक बिया को आप चाहेंगे दो भाग में तोड़ना तो नहीं तूट पाएगा केला का काला काला बिया होता है छोटा सा आप दो भाग म होती हैं आप इनका जो बीज होता है इनके बीज को अगर खोली एगा तो दो भाग में बढ़ जाएगा जैसे आम को खा के आप गुठली जो होता है गुठली को फोरिएगा तो गुठली का जो कडा वाला भाग है और उसके अंदर soft type की गुठली होगी जो दो भाग में बढ़ जाएगी, देहात में उसके बीच में नीम का पत्ति डालके पीपीडी बढ़ जाता है, तो जो छोटी पत्तिया होती है उसका भीया दो भाग में बढ़ जाता है, आप और इम्यम्पल देखेंगे, जामून देखें, जामून की पत्ति छोटी होती है, उस जामून को खा लिजेगा, उसके बाद उसका जो भीया होगा, उसको इंटा से फोरिएगा, उसके अंदर दो भाग निकलेगा, तो वो दूई बीच पत्ति हो जाते है, आप चना दिखिएगा, चना की पत्ति छोटी होती है, और ऐसे ही उसकी पत मार्민 रसे और जिसके अंदर व्लाभाग केवाल एक अहीं रहीं है उसे कहते हैं एक बिच पत्री जैसे धान खोलेंगे तो भीया निकलेंगा तो वह क्या हो गया बई एक बीच पत्री जितनी लंबी-पतियाओं वाले होते हैं लंबी-पत्ती वाले इसे तो इसे हम लोग कहते हैं compound leaf तो यह यहां हम समझा दिए अब हम आपको सीरा विन्यास भी बताए थे कि अगर पत्ती जाकितम सीधा है इसका सीरा विन्यास तो इसे क्या कहीं है एक आंतर और पत्ती अगर छोटी है और उसका सीरा विन्यास ऐसे जाली के समान निकला हुआ है तो इसे हम क्या कहते है जाली कावत यह दो बीजपत्री होता है और यह कैसा होता है एक बीजपत्र अब हम लोग स्वाग देखते हैं रूपांतर पत्तियों का रूपांतर कैसे हो जाता है जिन पत्तियों में पानी की कमी हो जाती है उनकी पत्तियां काटे का रूप ले क्यापक doctors बश्मी했다 इसके दो फाइदे मरूस्थल में जल की कमी होती है काटा हो जाने से यएक तो तो इसको कोई जीव जन्तु जल्दी खाएंगे नहीं, दूसरा जो वास्पूर सर्जन जो पानी उड़ा रहा था, ये काटा पानी को उड़ाने नहीं देगा, पहला रूपा अंतरड ये हो गया, जीरोफाइटिक यानि काटे का रूप ले लेती हैं, दूसरा होता है कि नाइट्रोजन की क जानते हैं, उसका इमेज देख लीजेओ, जब पतियों में नाइट्रोजन की कमी हो जाए, जमीन से नाइट्रोजन नहीं मिल पाता है, तो पतियों को पता है कि जितने भी कीड़े मकोडे हैं, इनका सरीर प्रोटीन से बना है, और प्रोटीन जो होता है, वो नाइट्रोज ये कीट इधर जारा है, जैसे ये इंट्री करेगा, इसमें अंदर जाएगा तो यह यहां सlor रूप आंदर हो जाएगा, और वह और उसी को जैसे कैसे जैसे, पेण पोल खाद को सोख लेते हैं, वैसे ये मरेगा इसके सरे को सरीर को सोख लेंगे, तो दूसरा रूपांतर आप समझ गया, कौन सा दूसरा रूपांतर था भई, तो पहला क्या था, जिरोफाइटिक, जल की कमी से, और दूसरा, नाइट्रोजन की कमी से, पिक्चर प्लांटिया नेफेंथास, इसका PDF हम आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, आपको से लेने की ज़रूबत नहीं है, आप वहाँ से ले लेंगे, तीसरा जो रूपांतर होता है, वो टिंड्रल होता है, टिंड्रल क्या होता है, तो पेड़ पोदों में सबजीओं में देखेंगे नाता, एक लतीदार आईसे आप रूप देखेंगे, सबजीओं में, होप आप पत्ती समझ गया होंगे इसका description में PDF मिल जाएगा आप वहां से ले सकते हैं संग में आ गया next video में हम आपको फूल के बारे में A to Z चीज बता देंगे flower क्या होता है जाहिए